कॉंग्रेस नेत्री ने लगाया पूर्व मुख्य मंत्री दिग्विजय सिंग वा पूर्व सहकारीता मंत्री गोविन सिंग पर गंभीरा रोग। कॉंग्रेस में गुटबाजी का सिलसिला नहीं थम रहा है। गोविन सिंग वा दिग्विजय सिंग है। मेरा नाम अनीता चोधरी है, मैं जिला मुरेना की रहने वाली हूँ। मेरा परिचय ये है कि मैं डॉक्टर फीपी चोधरी जो बीएसपी पार्टी के जनक थे और प्रदेश अध्यक्स थे। उनकी पुत्रवदी हूँ। चंबल संभाग का दलित चेहरा जो था उस दलित चेहरे के घराने से हूँ। और चंबल संभाग में जो अभी उप चुनाव होने हैं। और जो सबसे ज़्यादा निगाएं हैं। कॉंग्रेस और बीजेपी पार्टी की वो चंबल संभाग की 16 सीटों के उपर है। मैं चंबल से वास्ता रखती हूँ। और मैं यह बताना चाहती हूँ। घुरिजेपीं और ऑपसंभा निगाए। चम्मल संभाग में डॉक्तर गोविन जिंग जी हैं जो लहार से विधाय करें हैं वो अपनी तानासाई लर्थाई चलाते हैं जिसके कारण से वहां की जंता को काफी अधिक परेसानियों का सामना करना पड़ रहा है जंता ने आवाज लगाई है कि मेडम आपको हमारी आवाज उठाई है कि ये तानासाई अब हम बर्दास नहीं करेंगे इस बार भी हमारा नाम सर्वे में सबसे नंबर पर था महिला होने के नादे भी महिला होने का है कि आपको हमारी आवाज उठानी होगी इसलिए मैं आप लोगों के बीच में उपस्तित हुई हूँ और अ जिस्ते कि हमारी सरकार ना बने यह हमारी लड़ाई हैं हम चाहते हैं कि जिताव प्रत्यासी मौका मिले उनको टिगेट दिया जाए ताकि हमारी सरकार फिर से बने हैं और इस आवाज को उठाने के लिए मैं आई हूँ ड.्र गोविन सिंह और दिग्विजै सिंह जी अपने कुत्रमों के कारण थे कॉंग्रेस पार्टी को खोकला करने में लगे हुए हैं और ये वाली बात हम दिखाना चाहते हैं कि हमारी कांग्रेस पार्टी की सरकार कमजोर नहीं है लोग कमजोर नहीं है जनता कमजोर नहीं है लेकिन कुछ नेता उसको कमजोर कर रहे हैं इसलिए म हमारी माननी सोनिया गांधी जी को राउल गांधी जी को ट्रियंगार गांधी जी को और वदिश्च तमाम नेताओं को कि उन्याय बढ़दास नहीं किया जाएगा हमें नियाय चाहिए इसलिए हम चाहते हैं कि हमारी आवाज आप ऊपर तक पोचा है जनता की आवाज अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक्ट नंबर है 9039011886 एवं 9770229999